नमस्कार मैं पूजा वशिष्ट आप सभी का बोल्ड स्काई में स्वागत करती हूँ हेल्दी रहने के लिए एक्सेसाइज करना बेहद आवश्यक है हालागे सही एक्सेसाइज और उसे करने का सही तरीका आपको मैक्सिमम बेनेफिट देता है यूँ तो आप खुद को फिट करने के लिए कई तरह की एक्सेसाइज कर सकते हैं लेकिन अगर आप अपनी लोर बॉड़ी पर काम करना चाहते हैं तो आपको डक वॉक एक्सेसाइज करनी चाहिए क्योंकि ग्लूटस और जांग की मासपेशियां बड़ी मासपेशियां होती हैं जिन पर काम करना आम तोर पर मुश्किल होता है और इसलिए डक वॉक एक्सेसाइज करने से इन मसल्स पर फोकस करना और उन्हें मजबूत करना अधिक आसान हो जाता है तो जली इस वीडियो में जानते हैं कि डक वॉक एक्सेसाइज के फायदे क्या है और उसे करने का सही तरीका क्या है डक वॉक एक्सेसाइज करने के लिए आप सबसे पहले अपने पैरों को चोड़ा करके खड़े हो जाएं इस बात का ध्यान रखे कि आप exercise करते हुए अपनी abdominal muscles को tighten कर ले ताकि पीट और पेट की mass patient को घलती से भी चोट न लगे अब आप अपना balance बनाते हुए घुटना मोडते हुए नीचे आए लेकिन आपको पूरा नीचे नहीं आना है आपको अपने शरीर को कूलों से इतना नीचे करना होगा जैसे कि आप एक कुर्सी पर बैठने वाले थे आपका पूरा भार एडियों पर होना चाहिए ये स्कॉर्ट जैसी position होगी duck walk exercise करते हुए अपने हातों को अपनी चाती के सामने रखें इससे आपको balance बनाने में मदद मिलेगी अब आप हलका हलका पैर उठाते हुए कुछ कदम आगे बढ़ें और फिर वापस उस अस्थान पर वापस आएं जहां से आपने शुरू किया था अब आप धीरे धीरे खड़े हो जाओ ये सलहा दी जाती है कि duck walk exercise करते समय आपको अपना संतुलन बनाएं रखने के लिए आगे की ओर जुकना चाहिए ताकि ये सुनिश्चित हो सकेगी वजन एड़ी पर बना रहे शुरूआत में आपको exercise करते हुए पैरों में दर्द का एहसास हो सकता है लेकिन आप नियामित रूप से duck walk का अभ्यास करते रहें तो इससे आपके पैरों की muscles मजबूत होगी साथी साथ stamina भी बढ़ता है आप शुरूआत में अपनी शमता अनुसर duck walk exercise करें लेकिन धीरे ध सेटों की संख्या में व्रद्धी करने चाहिए और सेट के बीच कुछ पल के लिए आराम भी अवश्य करें यह exercise नितंबू और जांगों के लिए काफी अच्छी मानी जाती है ड़क एक्सेसाइज आपके शरीर के stamina को बढ़ाती है इतना ही नहीं आपके पैरों को अतरिक्त मजबूती मिलती है बॉडी बैलेंस करने के लिए इसे बहुत ही अच्छा माना जाता है इस exercise की खास बात यह है कि यह cardio exercise और strength exercise दोनों ही है गर्वदी महिलाओं के लिए duck walk exercise का अभ्यास करना काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि इससे उनकी जांगों को मजबूती मिलती है जिससे गर्वावस्ता के आखरी कुछ महीनों में बच्चे का सिर आसानी से नीचे की और आ सकता है अगर गर्वती महिलाओं यह exercise कर रही है तो पहले डॉक्टर से सला अवश्य लें साथी साथ किसी expert की देखरेक में ही इसका अभ्यास करें उमीद है यह जानकारी आपके का काम आएगी फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही और वीडियो के लिए चैनल बोल्ड काई को सब्सक्राइब जरूर करें